अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं homemade dhokla की रेसिपी, जो कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होंगे, Spongy होंगे, जूसी होंगे, बहुत मज़े के होंगे। तो ये वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, हमारे साथ कनेक्टेड रहिएगा। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ, लेकिन उससे पहले आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कितने सॉफ्ट बने हैं और कितने जूसी बने हैं। तो बस चलिए अब हम आपको इसकी रेसिपी बताते हैं। आप कोई भी कप वगैरह ले लीजिए और वही कप के अंदाज से आप ये सारी चीज़ें बनाइएगा। हमने जो है मेजरमेंट वाला जो कप आते हैं वो लिए है। आप कोई भी आपके घर के हिसाब की प्याली वगैरह भी ले सकते हैं। तो बस आप वही मेजरमेंट से सारे मेजरमेंट लीजिए। यहाँ पे जो है हमने टू कप बेसन लिए है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं ये जो मेजरमेंट वाला कप है ये वो वाला कप है। तो बस इसे सबसे पहले हम अच्छे से छान लेंगे ताकि जो भी थोड़े बहुत लम्स होते हैं ना वो नहीं रहने चाहिए। तो आप भी जो है मेक श्योर करें कि आप जो है पहले बेसन को छान लें। बेसन को बगैर छाने आप ये रेसिपी नहीं बनाइएगा, आपका dhokla बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। तो स्टेप नंबर वन और टिप नंबर वन जो है आप बेसन को अच्छे से छान लीजिए। उसके बाद जो है हम आपको बताते हैं दही का मेजरमेंट। जो कप के हिसाब से आपने बेसन लिए है आपको वही कप के हिसाब से अब दही लेना है। जैसा कि हमने आपको बताया है कि हम दो कप के अंदाज से ये dhokla बना रहे हैं, तो दो कप के लिए जो है हम एक कप दही लेंगे और एक कप जो है हम पानी लेंगे और ये दोनों चीज़ों को आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप जो है क्वांटिटी डबल कर दीजिए, आप कम क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप उसकी क्वांटिटी हाफ कर दीजिए। अगर आप एक कप का ही बनाना चाहते हैं तो जो दही है वो आप आधा कप लीजिए और उसमें आधा कप पानी मिला के सारी चीज़ों को अच्छे से स्टर कर लीजिए। बस यहाँ पे जो है हम दो कप के अंदाज से बना रहे थे तो यहाँ पे हमने एक कप दही लिए है और एक कप जो है उसमें पानी लिए है और ये दोनों चीज़ों को आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप जितने लम्स निकालना चाहे ये पॉइंट पे तो आप निकाल सकते हैं, नहीं तो जब हम ये दही को और जिसकी छाछ है जब हम इसको बेसन में डालेंगे तो तब हम मेक श्योर करेंगे कि जो हमारा बैटर है उसमें थोड़े से भी लम्स नहीं रहने चाहिए। बस ये जो हमारी दही है, छाछ है, हम इसको भी साइड में रख देंगे। अब हम आते हैं ड्राई इंग्रेडिएंट की तरफ। तो फिर से अब हम लेते हैं बेसन को। बेसन में अब हम डालेंगे बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा नहीं डालना है, हम आपको बेकिंग पाउडर बता रहे हैं तो आपको बेकिंग पाउडर ही डालना है। अब बेकिंग पाउडर का जो मेजरमेंट है, अगर आप वन कप मेजरमेंट से बना रहे हैं तो उसके लिए आप वन फोर्थ टी स्पून लीजिए। जैसा कि हम दो कप बना रहे थे तो हमने दो वन फोर्थ टी स्पून के डाले हैं। फिर उसके बाद जो है अगेन आता है सॉल्ट। तो सॉल्ट आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं कि आप कितना प्रिफर करते हैं। उसके बाद जो है हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर आपको ज़्यादा नहीं डालना है, एक कप में आपको एक पिंच डालना है, दो कप में आपको दो पिंच डालना है, यानी कि दो चुटकी। नहीं तो क्या होगा, जो हमारा dhokla है ना, उसमें थोड़ा सा रेडिश पिगमेंट आएगा तो इसके लिए जो है आप हल्दी जो है वो थोड़ी कम ही डालिएगा। बस ये सारी चीज़ों को आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपको मेक श्योर करना है कि इसमें थोड़े से भी लम्स ना रहे। सबसे पहले जो है हम इसे स्पून से ही मिक्स करेंगे जितना हमसे मिक्स होता है। उसके बाद आपको इसमें लम्स दिखेंगे तो लम्स के लिए जो है हमने बीटर वाला स्पून लिए है। बस आपको उससे ही अच्छे से इसे बीट करना है और आपको मेक श्योर करना है कि ये एकदम स्मूथ और फाइन पेस्ट बनना चाहिए। आप कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। हमने जो है आपको परफेक्टली पानी का और दही का अंदाज़ बताया है। आप इससे थोड़ा सा भी कम और थोड़ा सा भी ज़्यादा नहीं यूज़ करिएगा। आप हमारे मेजरमेंट के हिसाब से बनाइएगा। इंशाल्लाह आपके ढोकले बहुत Spongy बनेंगे, बहुत सॉफ्ट बनेंगे। और कैसा होता है, बहुत से ढोकले ना हलक में फंसते, लेकिन ये वाले ढोकले जो आपके हलक में भी नहीं फंसेंगे, ये इतने ज़्यादा मॉइस्ट बनेंगे। तो बस आप हमारे मेजरमेंट के हिसाब से और हमारे टिप्स के हिसाब से बनाइए। इंशाल्लाह आपके ढोकले भी बहुत ज़्यादा अच्छे बनेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, थोड़े से भी लम्स नहीं है और हम आपको कंसिस्टेंसी भी चेक कराते हैं कि कितनी थिक है और कितनी थिन है। बस ये पॉइंट पर जो है हम इसे साइड में रखेंगे। अब हम जो है एक पैन ले लेंगे जिसमें हम डालेंगे पानी। यहाँ पे जो है हमने दो कप पानी पानी डाले हैं, हम पानी को बॉईल आने के लिए देंगे और फिर इसमें जो है हम एक स्टैंड रखेंगे, जिसके ऊपर जो है हमारा मोल्ड आएगा, जिसमें हमारा ढोकले का बैटर होगा। तो बस यहाँ पे जो है हमने स्टैंड रख दिए है और आपको इसे अच्छे से बॉईल आने देना है। दूसरी तरफ़ जो है अब हम बढ़ते हैं ढोकले के बैटर की तरफ़। अच्छा ये जो dhokla है ना, इसमें हम इनो भी डालेंगे। तो उससे पहले जो है हम हमारे मोल्ड को भी तैयार कर लेंगे और जो हमारा पानी है हम उससे भी तैयार कर लेंगे। तो जैसा कि हमने फ्लेम के ऊपर पानी रख चुके हैं तो वो अपना बॉईल हो रहा है। यहाँ पे जब तक हम मोल्ड को रेडी कर लेते हैं, आपने जो है मोल्ड की थिकनेस देख लिए होंगे कि हमने कितना थिक वाला मोल्ड लिए है। इसके ऊपर जो है आपको अच्छे से ऑयल ब्रश कर लेना है। आप चाहे तो घी वगैरह भी लगा सकते हैं, लेकिन आप मेक श्योर करें कि आप सिर्फ नीचे बेस पे ऑयल और घी ना लगाएं। आप जो है जो उसके कॉर्नर्स होते हैं और जो आसपास के साइड्स होते हैं, आप उस पर भी अच्छे से ऑयल ब्रश करें, ताकि जब हम इसे डीमोल्ड करें तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाना चाहिए। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, आप हाथ की मदद से जो साइड के कॉर्नर्स होते हैं आप उस पर भी बहुत अच्छे से ऑयल लगा लीजिए। यहाँ पे जो है हमारा मोल्ड भी रेडी हो जाता है और ऑलमोस्ट जो हमने पानी रखे थे वो भी बहुत अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो बस अब हम डालेंगे हमारे ढोकले में इनो। आपको जो है इनो एंड में ही डालना है। आप ये गलती बिल्कुल भी नहीं करिएगा कि आप इनो वगैरह डाल के आपने जो बैटर है उसको रेस्ट पे रख दिए है, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको सारी चीज़ें रेडी रखनी है, आपका मोल्ड भी, आपका जो पानी है वो भी, उसके बाद ही आपको इसमें इनो डालना है। जैसा कि हमने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया है, हम जो है दो कप के अंदाज से बना रहे हैं। तो दो कप के लिए जो है हमने दो पैकेट इनो के लिए है। आपको इनो का कोई भी फ्लेवर यूज़ नहीं करना है, आपके ढोकले का मज़ा ख़राब हो सकता है। जो है आपको लेमन वाला इनो ही यूज़ करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जब हमने दो पैकेट इनो के डाले और इसे हमने बहुत ही अच्छे से स्टर करे, मिक्स करें तो आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह से बहुत इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत ज़्यादा थिक हो चुकी है। आपको फ़ौरन इसे जो है मोल्ड में डालना है और आप उसे थोड़ा सा टैप टैप करिए और आप फ़ौरन जो है इसे हमारा जो बॉईल किया हुआ पानी था आप इसमें रख दें और आप उसे फ़ौरन जो है ढक दें। तो बस ये छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखिएगा, इंशाल्लाह आपका भी dhokla बहुत ज़्यादा मज़े का बनेगा। तो बस अगर आप इनो वगैरह डाल रहे हैं तो आप जो है उसे सबसे एंड में डालिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा बैटर है वो कितना fluffy दिख रहा है। अब जब हम इसे रखेंगे तो ये जो है और ज़्यादा fluffy होगा और जो हमारा dhokla है वो बहुत ज़्यादा Spongy और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा। तो बस यहाँ पे जो है आपको बहुत ही ध्यान से रखना है। आप पतीले के अंदर जो आपका मोल्ड है आप उसे अच्छे से सेट करिए, एक कॉर्नर पे नहीं जाने दीजिए, आप उसे मिडिल में रखिए। आपका जो पतीला है आप उसे भी अच्छे से सेट करिए और फिर उसके बाद आप उसे ढक दीजिए। यहाँ पे जो है आपको फ्लेम हाई ही रखना है फॉर एटलीस्ट सेवन मिनट्स के लिए आपको जो है फ्लेम हाई ही रखना है। जो है हमारा dhokla वो ट्वेंटी मिनट्स में बन जाता है, लेकिन आपकी फ्लेम के ऊपर है, कभी ट्वेंटी फाइव मिनट्स भी लगते हैं, कभी थर्टी मिनट्स भी लगते हैं, लेकिन सात मिनट तक कम से कम आपको इसे हाई फ्लेम पे रखना है। उसके बाद जो है आप इसे मीडियम फ्लेम पे रख सकते हैं। यहाँ पे एग्जैक्टली ट्वेंटी मिनट्स के बाद आप चेक कर सकते हैं जो हमारा dhokla है वो बहुत ही अच्छे से रेडी है। तो ये पॉइंट पे जो है हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और हम इसे ढक के इसमें ही जो हमारा पतीला है ना, हमारा मोल्ड हम इसमें ही रखेंगे फॉर टेन मिनट। जब तक हमारे ढोकले को स्टीम मिलती है हम तब तक जो है इसका तड़का रेडी करेंगे। तो बस यहाँ पे जो है हमने two to three tablespoon oil डाले हैं। अगेन आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं कि आप कितना प्रीफर करते हैं। यहाँ पे जो है हमने राई डाले हैं one tablespoon, one tablespoon हमने ज़ीरा डाले हैं, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाले हैं और पाँच से छः हरी मिर्ची को हमने अच्छे से मिडिल में से कट कर लिए हैं और फिर हमने इसमें वो भी डाल दिए हैं। आपको इसे for five to ten second आपको इसमें स्टर करना है। उसके बाद जो है हम इसमें पानी डाल देंगे कुछ आधे ग्लास के हिसाब से। बस यहाँ पे हमने पानी डाल दिए हैं। पानी डालने के बाद जो है हम इसमें डालेंगे शुगर। अगेन शुगर आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं कि आप कितना स्वीट प्रेफर करते हैं, उससे बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो बस यहाँ पे जो है हमने वन टेबल स्पून शुगर डाले हैं और जब तक हमारी शुगर डिसॉल्व नहीं होती आपको उसे तब तक पकाना है। तो बस यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हमने पानी डाल के इसे स्टर कर रहे हैं। जब पानी को थोड़ा बॉईल आ गया तो उसके बाद जो है हमने इसमें वन टेबल स्पून शुगर डाले हैं। शुगर को आपको अच्छे से डिसॉल्व होने देना है। जब हमारी शुगर थोड़ी सी डिसॉल्व हो जाएगी तो इसके अंदर हम डालेंगे एक नींबू का रस, जिससे भी बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो बेसिकली ये जो इसका तड़का होता है वो खट्टा होता है, मीठा होता है, स्पाइसी होता है और बहुत ज़्यादा यमी लगता है। बस सबसे एंड में जो है हम इसमें डाल देंगे सॉल्ट। अगेन सॉल्ट आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं कि आप कितना प्रीफर करते हैं। बस आपको।
इसके बॉईल आने तक का वेट करना है। यहाँ पे इसे बहुत ही अच्छे से बॉईल आ चुका है तो बस ये पॉइंट पे जो है हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और हमारा जो यहाँ तड़का है वो भी रेडी हो जाता है। तो बस अब हम इसे भी कम्प्लीटली ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तो चलिए अब हम करते हैं डीमोल्ड हमारे ढोकले को। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं जो हमारा dhokla है वो बहुत ही अच्छे से डीमोल्ड हो चुका है और आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा प्यारा बना है। तो बस अब हम इसे कट कर लेंगे। आपको बहुत ही ध्यान से कट करना है। ये जो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना था, तो बस अब हम इसे कट कर लेंगे। आप आपके हिसाब से कट कर सकते हैं कि आप कितने बड़े पीसेस प्रेफर करते हैं। यहाँ पे जो है हमने हमारे हिसाब से कट करे हैं। जब ये कट हो जाएगा तो हम आपको इसका स्पॉन्जीनेस और ये कितने fluffy बने हैं हम आपको वो भी चेक कराते हैं। हम आपको हर तरफ के पीसेस भी चेक कराएंगे। हमारे मिडल वाले पीसेस भी बहुत अच्छे से बन चुके थे, जो साइड वाले पीसेस थे वो भी बहुत अच्छे से बन चुके थे। नहीं तो क्या होता है, बहुत सारे लोगों से ऐसा हमने सुने हैं कि जिनका बीच का dhokla कच्चा रह जाता है, साइड का कच्चा रह जाता है। तो इसीलिए हम आपको जो भी चारों तरफ से जो भी पीसेस हैं हम आपको सब बताएंगे। और हमारे सारे पीसेस बहुत ही अच्छे से बने हैं, बहुत ज़्यादा spongy और fluffy बने हैं और बहुत softt बने हैं कि जब आप खाएंगे तो आपके हलक में भी ये नहीं अटकेंगे। तो बस यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। बस इसके बाद जो है जो हमारा तड़का हमने रेडी करके रखे थे वो हम इसके ऊपर अच्छे से गार्निश करेंगे। आप चाहे तो आप इसके ऊपर कोतमीर भी डाल सकते हैं। अच्छा, एक जो है ये ऐसा गीला तड़का था, अगर आप चाहें ना तो आप इसे सूखा तड़का भी लगा सकते हैं। यानी कि आप कढ़ाई में जो है राई, कड़ी पत्ता, ज़ीरा, हरी मिर्च ये सब डालिए और फिर आप जो रेड चिली पाउडर आता है वो डालिए, आप हींग डालिए और उसमें आप सॉल्ट वगैरह आपके हिसाब से डालिए। एंड then आपको उसमें पानी वगैरह नहीं डालना है। आप जो है ये dhokla जो होता है ना ये उसमें डाल दीजिए और वो सारे मसाले में ढोकले को आप अच्छे से भून लीजिए। तो ये जो है आपका ड्राई वाला तड़का भी रेडी हो जाता है। हमें यहाँ पे जो ऐसा लिक्विड वाला तड़का है ये हम ज़्यादा प्रीफर करते हैं, तो हमने बस वही यूज़ करे हैं। अगर आप वैसा ढोकले की रेसिपी चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, हम आपको उसकी रेसिपी भी इंशाल्लाह ज़रूर शेयर करेंगे। बस यहाँ पे जो है हमारा spongy सा, fluffy सा, बहुत ही यमी सा dhokla जो है वो रेडी हो जाता है। तो बस यही थी आज की एक छोटी सी रेसिपी और वीडियो। तो अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ सपोर्ट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और एक बार ये dhokla बनाकर ज़रूर ट्राई करें। हमें कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा आपको कैसी लगी थी। दुआओं में याद रखिएगा। हमारे इंस्टाग्राम पेज को ज़रूर फॉलो करिएगा। Hope you like the video. जज़ाकल्लाह।